क्या तब हमसे गलती हो गई कि हमने भारत का नाम बदलकर India रख दिया?
बहुत बड़ी गलती, क्योंकि आपको यह बात समझनी होगी, जब भी कोई किसी देश पर कब्जा करता है, कोई भी आक्रमणकारी हो, जब वो किसी देश पर कब्जा जमाते हैं, सबसे पहली चीज वो क्या करते हैं, वो आपका नाम बदल देते हैं। ये हावी होने की टेक्नोलॉजी है, ये दास बनाने की तकनीक है। आप इस पर गौर कीजिएगा। अगर आप अफ्रीकी अमेरिकी इतिहास पर गौर करें, जब अफ्रीकी लोगों को लाया जाता था तो बंदरगाह पर ही पहला काम यह होता था कि उनका नाम बदल दिया जाता था। उनके जो भी अफ्रीकी नाम हुआ करते थे वो बदलकर कुछ फालतू नाम रख दिए जाते थे। हमारे साथ भी यही किया गया है। India, इसका क्या अर्थ है? इसका कोई अर्थ नहीं है। तो अगर मैं आपको एक अर्थहीन नाम दे दूं तो आप मेरे सामने एक अर्थहीन बेवकूफ व्यक्ति बन जाएंगे, क्योंकि मेरे पास एक अर्थपूर्ण नाम है, मेरी एक परंपरा है, मेरी एक सभ्यता है, आपके पास कुछ नहीं है। तो इस तरह से हम India बन गए हैं। सबसे पहली बात यह है कि देश की धारणा हर किसी के मन में रच बस जानी चाहिए, क्योंकि राष्ट्र बस एक विचार होता है। जब यह विचार आपके मन में प्रज्वलित होकर दिल में बस जाता है और आपका यह भाव सर चढ़कर बोलता है, तब जाकर सच में आपका एक देश बनता है, नहीं तो देश बस एक कागज पर होता है। यह हमारी आज की दुर्भाग्यपूर्ण सच्चाई है। तो कम से कम जब वो उन्नीस सौ सैंतालीस में गए तो पहली चीज हमें यह करनी चाहिए थी कि नाम बदल दिया जाता और इस तरह से बदला जाता कि किसी ना किसी।